सभी को नमस्ते, जय श्री कृष्णा। आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Google contacts and Google messaging app के बारे में। सबके फ़ोन में वैसे कॉन्टैक्ट्स एंड मैसेज ऐप तो रहता ही है, और कोई कोई फ़ोन में हमें अलग से गूगल के दिए हुए कॉन्टैक्ट एंड मैसेज ऐप डाउनलोड करने पड़ेंगे। वो कैसे करें, प्ले स्टोर से हम, मैं आपको बताता हूँ एक बार। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखे हुए हैं, पर फिर भी आपको दिखा देता हूँ। Googlemessage app मैंने इंस्टॉल करके लिखा है, इसलिए यहाँ पे ओपन लिख के आ रहा है। आप करोगे तब यहाँ पे इंस्टॉल लिख के आएगा। सेम आपको गूगल कॉन्टैक्ट ऐप भी करने, गूगल कॉन्टैक्ट्स ऐप, ये देखिए कॉन्टैक्ट ऐप भी आ चुका है। ये दोनों डाउनलोड होने के बाद ये देखिए आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। हमें सबसे पहले मैसेज ऐप में जाना है, वो इसलिए क्योंकि यहाँ पे ये परमिशन मांग रहा है, set default SMS app, यानी प्री इंस्टॉल जो मोबाइल में ऐप रहता है उसमें हम अब तक यूज़ करते आ रहे हैं, अभी हमें ये ऐप में यूज़ करना है, इसलिए हमें ये परमिशन अलाउ करनी पड़ेगी। तो इसे set default SMS app इसको मैं अलाउ कर देता हूँ। यहाँ पे और एक नोटिफिकेशन आएगा, change the default messaging app, यानी पुराना वाला बंद करके आपको ये चालू रखना है क्या, तो इस पर हम चेंज करवा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएंगी। देखिए अब मुझे सारे मुझे फिर पुराने मैसेजेस वगैरह इसमें दिख रहे हैं। अगर आपको ये नोटिफिकेशन नहीं आता है तो क्या करना पड़ेगा, आपको सेटिंग में जाना पड़ेगा अपने फ़ोन के। सेटिंग में जाके ऐप्स, ऐप मैनेजमेंट में जाके आपको वो ऐप ढूंढना पड़ेगा, मैसेज ऐप जो कि हमने अभी इंस्टॉल किया, और उसमें आपको परमिशन अलाउ करनी पड़ेगी। जैसे कि ये, ये देखिए, इसमें जाके आपको जो ये परमिशन रहती है, ये परमिशन आपको अलाउ करनी पड़ेगी, तभी आपको वो मैसेजेस दिख पाएंगे। ठीक है, अभी हम आते हैं अपना दूसरा ऐप जो है कॉन्टैक्ट ऐप।
इसे ओपन करने के बाद अगर आपके जीमेल के अकाउंट्स से आपके फ़ोन के कॉन्टैक्ट अगर लिंक होंगे तो आपके सारे कॉन्टैक्ट इसमें दिखेंगे। अगर नहीं दिखते, अभी अब आपको जान लेना है कि आपका अकाउंट लिंक है या नहीं, तो यहाँ पे आपका जीमेल का आईडी दिखेगा। देखिए यहाँ पे मेरा प्रोफाइल फ़ोटो दिख रहा है, वैसे आपको आपका आईडी दिखेगा। अगर नहीं दिखता है तो आपको आईडी ओपन कर लेना पड़ेगा, जीमेल की आईडी। और अगर कॉन्टैक्ट नहीं दिखते हैं और आपको आपके फ़ोन कॉन्टैक्ट सिंक्रोनाइज़ करने हैं तो आप ऊपर दिए गए थ्री लाइंस पे क्लिक करिए, वहाँ से सेटिंग में जाइए, कॉन्टैक्ट सिंक्रोनाइज सेटिंग में जाइए और वहाँ से अपना अकाउंट सिलेक्ट करवा लीजिए, जैसे कि मैंने अभी मेरा किया हुआ है। उसके बाद आपके कॉन्टैक्ट सिंक्रोनाइज़ हो जाएंगे और आपको पूरे अपने कॉन्टैक्ट्स आपके ऐप में दिखते दिखेंगे। अभी हमें करना क्या है, जैसे कि हम व्हाट्सएप पे एक group बनाते हैं और group में एक मैसेज डालने के बाद वो group में के हर एक लोगों को वो मैसेज पहुंच जाता है। वैसे ही हमें अपना text message जो है वो एक से ज़्यादा लोगों तक अगर पहुंचाना है तो हम group बना सकते हैं। तो सादा मैसेज ऐप में ये पॉसिबल नहीं, इसलिए हमें group बनाने के लिए ये कॉन्टैक्ट ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। इसमें हम बहुत ही आसान तरीके से group बना सकते हैं, जिसमें कि हम ट्वेंटी अबव लोगों को भी एक साथ text message भेज सकते हैं। सबसे पहले group बना लीजिए। group बनाने के लिए ऊपर दिए गए तीन डॉट के तीन लाइंस के ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पे क्रिएट लेबल लिख के आएगा। क्रिएट लेबल में जाएंगे, वहाँ अपने क्रिएट लेबल यानी हमें group बनाना है, तो वहाँ क्रिएट लेबल नेम बोलेगा। लेबल नेम यानी अपने group जो बना रहे हैं अपन, उसको हमें एक नाम देना है। तो मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ फ्रेंड्स जोन। इसे मैं ओके कर देता हूँ। अब देखिए ये मेरा group बन चुका है, पर इसमें अभी मैंने कॉन्टैक्ट्स ऐड नहीं किए। तो ये group में अभी कॉन्टैक्ट ऐड करने के लिए ऐड अ कॉन्टैक्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे, नहीं तो यहाँ पे ऊपर एक प्लस साइन दिख रहा है, यहाँ भी क्लिक कर सकते हैं।
अब मेरे, मुझे मेरे टोटल कॉन्टैक्ट्स में से जिन जिन लोगों को इस group में ऐड करवाना है, मैं उन्हें सिलेक्ट मैं उन्हें सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके लिए स्क्रॉल करके भी देख सकता हूँ या तो देखिए एक कॉन्टैक्ट ऐड हो चुका है। मुझे मल्टीपल सिलेक्ट करने हैं तो मैं वो भी कर सकता हूँ। जैसे कि एक नाम पे ऊपर मैंने प्रेस करके रखा तो वो सिलेक्ट होने चालू हो जाएंगे। अब मैंने मेरे कुछ फ्रेंड्स के दो तीन नाम ले लेता हूँ। देखिए अब मैंने ये तीन लोगों को सिलेक्ट कर लिया है। अब मुझे इन ये group बन चुका है। अब मुझे एक ही मैसेज इन तीनों लोगों को अगर भेजना है तो देखिए कितना आसान तरीका है। ऊपर दिए गए अब ये group ओपन हो चुका है। देखिए ये हमारी सादी कॉन्टैक्ट लिस्ट जो कि हमने पहले देखी थी। अब हमें group group ओपन कर लेना है। ये फ्रेंड जोन लिख के आ रहा है। इसे ओपन करने के बाद ऊपर दिए गए तीन डॉट में जाना है, सेंड sms पे क्लिक करना है। अब ये पूछेगा आपको sms किसके द्वारा भेजना है। यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शन आएंगे, जैसे कि व्हाट्सअप मैसेज, आपका पुराना message ऐप वो भी दिखा सकता है। ये देखिए बाजू में दिख रहा है मैसेंजर। पर अब हमें वो जो message ऐप अपन ने सबसे पहले देखा था वही सिलेक्ट करना है, तभी ये प्रोसीजर पूरी हो पाएगी। देखिए अब मुझे जो भी मैसेज भेजना है वो मैं यहाँ लिख सकता हूँ। जैसे कि अभी रात का टाइम है तो मैं गुड नाइट भेजता हूँ। ठीक है, अभी ये मैसेज मुझे सबको भेजना है तो मैं सेंड बटन दबा के ये मैसेज पहुँच चुका है। यानी एक ही message group में ऐड जितने भी लोग हैं उन्हें ऐड कर सकते हैं। मैंने अभी फ़िलहाल तीन ही लोगों को किया है तो उन सभी को ये मैसेज पहुंच चुका है।
अब इसकी ज़रूरत क्या है? तो अभी कैसा हो रहा है कि व्हाट्सएप पे हम जो है वो मैसेज इग्नोर करते हैं और text message आजकल ज़्यादा चलन में वापस आ रहे हैं, तो text message हर कोई पढ़ता है, इसलिए हमें ये करना ज़रूरी है। अगर इसके बारे में आपको कुछ और पूछना हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में अपना कॉन्टैक्ट link दे देता हूँ, आप वहाँ पे जाके मुझसे पूछ सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।